नमस्कार। आज uttarpradesh के स्पेशल शो में आपका स्वागत है और इसमें हम अक्सर लोकसभा सीटें जो uttarpradesh की हैं उन पर विस्तार से चर्चा करने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ आज meerut से जुड़ रहे हैं वरिष्ठ पत्रकार pushpender sharma जी, मेरे सीनियर भी रहे हैं और बड़े सम्मानित हैं मेरे। नमस्कार सर।
नमस्कार हर्ष जी।
तो सर meerut में आपने ये क्या कराया? meerut में जो है आप बंबई से ले आए कैंडिडेट ढूंढ के BJP के लिए, ये क्या हुआ, ये क्या कहानी है?
वही है, वही जो राम रची राखा होना तो वही है जो रचा गया है।
जी।
देखिए हर्ष जी, आ, बहुत भागा दौड़ी चल रही थी टिकट से पहले और बहुत से लोग उसमें एंट्री ले रहे थे। बहुत अगर याद, याद आपको हो तो जनवरी के महीने में पीयूष गोयल की बात होने लगी थी कि बड़ी हाई प्रोफाइल कोई आएगा, हाई प्रोफाइल कोई आएगा।
हाँ।
फिर उसके बाद बात अटकी रही कि साहब गाजियाबाद में वैश्य को देंगे तो meerut में किसको देंगे। बहुत सी ऐसी बातें थी जो भारतीय जनता पार्टी जब स्ट्रेटजी बनाती है तो वो एक सीट की नहीं बनाती, वो आसपास का जो भी ज्योग्राफी है वो उसका सब बातों का ध्यान रखते हैं।
जी।
और आपको याद ही है 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा हुई थी और एक राममय माहौल पूरे प्रदेश में और देश में बना।
हम्म। हम्म।
लेकिन, अ, मुझे ऐसा लगता है कि उसका जो, अ, प्रचार और जो उसकी भावनाओं का ज्वार था वो उस समय तो बहुत उफान पर था, लेकिन धीरे-धीरे वो शायद थोड़ा पीछे चला गया और खबरों की सुर्खियां बनती गई तो वो थोड़ा पीछे हो गया।
हम्म।
तो भारतीय जनता पार्टी ने उस हिसाब से अगर देखें तो बहुत अच्छा एक कैंडिडेट लेके आए हैं ताकि उसका जो भावनाएं हैं प्राण प्रतिष्ठा की, उनकी यादों को ताजा रखा जाए और लोगों के मन में वो भावना लुप्त ना हो जाए।
हम्म।
तो इसके लिए शायद Arun Govil को लेके आए हैं। जो वर्तमान सांसद थे राजेंद्र अग्रवाल, वो आयु सीमा भी पूरी कर रहे थे और जो जानकारी है कि जो आंतरिक रिपोर्ट जाती हैं इनकी संघ से और दूसरे, अ, प्रकोष्ठों से, वो शायद उनके बहुत फेवर में नहीं थी। हालांकि उन पर कोई ऐसा बड़ा विवाद, कोई दाग नहीं था। उसी समय पे भाई रैपिड ने भी रफ्तार पकड़ी, डीएम ने भी किया उनके कार्यकाल में, तो ऐसा कोई विवाद नहीं था। लेकिन मुझे लगता है कि आयु सीमा और 3 बार का कार्यकाल होने के बाद एक तो चेहरा बदलना था, और चेहरा बदलना था तो किसे लाएं, तो राममय भी करना है पश्चिमी uttarpradesh को। तो मुझे लगता है उस हिसाब से Arun Govil को, अ, ये चांस, ये मौका भारतीय जनता पार्टी ने दिया है।
हम्म। नहीं नहीं, आपने जो राजेंद्र अग्रवाल जी की बात कही, मैं अपने दर्शकों को भी बता दूं, 3 बार से सांसद थे, 2009 में जीत गए थे पहली बार जब यूपीए 2 की सरकार आई थी।
और मंदा जमाना था उस समय, BJP के जो है भाव बड़े डाउन थे, यूपी में कोई पूछ नहीं रहा था। उस समय राजेंद्र अग्रवाल अप्रत्याशित रूप से जीते थे, वो अप्रत्याशित जीत थी। उसके पीछे थोड़ा सा जो लोकसभा सीट की ज्योग्राफी चेंज हुई थी, हापुड़ को मिलाया गया था इसमें, उसका भी थोड़ा सा प्रभाव था। और मुझे लगता है कि जो पिछले चुनाव में जीत हार का अंतर कम रहा, उसे पार्टी ने यह भी सोचा कि ये शायद एंटी इनकम्बेंसी डेवलप हो रही है अग्रवाल साहब के खिलाफ, ये भी तो हो सकता है।
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि उस समय जब परिसीमन चेंज हुआ तब ये दृश्य में आए थे और एक बड़े साधारण से कार्यकर्ता थे।
हम्म।
हालांकि इन्होंने बहुत सारे कार्यक्रम आयोजित किए थे पार्टी के, पर पिछली बार जो हुआ उसने पार्टी को कहीं ना कहीं सोचने को विवश जरूर किया होगा। पर मैं एक बात याद दिलाना चाहूंगा हर्ष जी कि उस समय जो जीत का अंतर इतना छोटा रह गया था, तो वो जो महागठबंधन 2019 में बना था उसने सब जगह तो काम नहीं किया था, पर कुछ जगह तो उसने काम किया था।
हाँ। हम्म।
तो यहाँ पे बहुजन समाज पार्टी, हाँ, बहुजन समाज पार्टी का वोट जो है एडिशनल था, तो उस एडिशनल ने डेफिनेटली आप समझ सकते हैं कि भाई उस अंतर को कम कर दिया था, जीत के अंतर को, और बहुत नैरो मार्जिन पर ले आके खड़ा कर दिया था।
मुजफ्फरनगर में किया था। हम्म।
तो भारतीय जनता पार्टी के जो विचारक और चिंतक हैं उनके पेशानी पे उसकी चिंता की लकीरें आनी स्वाभाविक थी, चाहे उसे मान लें कि एंटी इनकम्बेंसी भी एक हिस्सा उसमें जरूर रहा होगा एक कारण, तो उसको बदलने का उन्होंने प्रयास किया और एक नया चेहरा लाके सामने खड़ा किया।
हम्म। हम्म।
उसमें यह भी है, दर्शक भी समझ लें कि जब ऐसे कैंडिडेट बदलना होता है तो पार्टी को ना कई चीजों से जूझना पड़ता है।
हम्म। हम्म।
अगर लोग कह रहे हैं कि साहब वो बाहर से क्यों ले आए, होता यह है कि अगर वो यहाँ पर ही किसी को नेता को आगे बढ़ाते और सांसद बनाते तो एक बिना बात के एक विवाद और गुटबाजी सामने आ जाती, क्योंकि बहुत सारे दावेदार थे, तो उस उस गुटबाजी से भी बचना था, सब लोग एकजुटता से काम करते रहे।
हम्म।
तो बाहर का जब प्रत्याशी आता है ना हर्ष जी, तो उस पर तो वो एकमत हो जाते हैं, पर अगर वहीं से किसी और दूसरे को प्रमोट कर दिया जाता तो मुझे लगता है कुछ विवाद भी होते, एक बिना अनावश्यक रूप से कुछ गुटबाजी पार्टी में चलती।
हम्म। हम्म। वो अंदर खाने वाली लड़ाई शुरू हो जाती है जो वो वाली।
हाँ, तो उससे उसे भी उन्होंने अवॉइड कर लिया और एक ऐसी सेलिब्रिटी को, ऐसे चेहरे को ला दिया जिसका अगर वो सही से उपयोग करें तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश की बहुत सारी सीटों पे क्या प्रदेश में भी घुमा सकते हैं। अगर वो राम के परिधान में अपने साथ सीता और लक्ष्मण के साथ घूमेंगे कई जगह पर, तो मुझे लगता है कि उसका व्यापक प्रभाव पड़ सकता है कि हम भारतीय लोग मूलतः हम धार्मिक लोग हैं और आस्थावान लोग हैं, तो उसमें उससे जुड़ाव एक महसूस कर लेते हैं और अनायास ही, मतलब जो शायद ना भी वोट दे रहा हो BJP को या अनिर्णय की स्थिति में हो, तो वो भी उस तरफ को चल देता है। खासतौर पे महिलाएं जो ज्यादा संवेदनशील और भावुक होती हैं, उनकी भावनाओं को भुनाया जा सकता है, मतलब अगर ये चाहे तो ऐसा कर सकते हैं। और चाहे क्या होगा, मुझे लगता है रणनीति भी यही होगी और ऐसा प्रयास जरूर करेंगे। जानकारी ये है कि जो रामायण में इनके साथ सह अभिनेता थे जो लक्ष्मण का रोल किया था, और जो दीपिका जिन्होंने सीता बनी थी, सुना है कि वो आएंगे उस समय तो नहीं है, पर सुना है शायद इक्कीस, इक्कीस तारीख को शायद वो आएंगे, ऐसा लगता है।
वो तो साथ में आए थे इनके पर्चा वर्चा बनवाने के लिए। मेरे वो तो लहरी तो साथ में थे शायद। अच्छा अच्छा अच्छा। नहीं ये वैसे शुरू में आपने जो बात कही थी उसमें मुझे दम लगता है कि जो राम मंदिर वाला है उसको लोगों के दिमाग में रखना है, खासतौर से उत्तर प्रदेश में तो उसे रखना ही है, और वो एक उसका एक सिंबल हो सकते हैं Arun Govil, और प्रदेश में उसका लाभ उठाया जा सकता है।
जी। हाँ, उसे वो ठक हाँ,
लेकिन अभी तो फिलहाल मुझे लगता है कि अभी उन्हें जो है मेरठ में ही मतदाताओं के साथ कनेक्ट करना होगा, और ये इसमें एक फायदा भी हो सकता है कि चूंकि मेरठ में दूसरे चरण में ही मतदान हो जाएगा 26 तारीख में, तो उसके बाद बाकी के अब तो बाकी वे फ्री हो जाएंगे, तो उसके बाद उनका कहीं इस्तेमाल किया जा सकता है।
लाभ उठाया जा सकता है। हाँ, तो ये फ्री हो जाएंगे, ये फ्री हो जाएंगे।
ये भी बिल्कुल सही बात है। लेकिन इनका मेरठ से वैसे कुछ कनेक्शन तो है अरुण जी का।
ऐसा है कि इनके पिताजी नगर निगम में अभियंता थे और बच्चा पार्क के पास जहाँ पे इनका आवास था, जितनी मेरी जानकारी है, और ये जीआईसी में पढ़े, जीआईसी में पढ़े, उसके बाद ये चले गए थे शाहजहांपुर।
हम्म।
और एक इत्तेफाक ये था कि हालांकि दर्शक कहेंगे कहाँ विषय से भटक के कैसी बातें कर रहे हैं, एक मेरठ कॉलेज के पास कचहरी के पास बड़ी फेमस दुकान होती थी एक हेयर ड्रेसर की, कैनिको।
नहीं नहीं बताइए। अच्छा।
तो उस पर मतलब ये माना जाता था उस समय कि भाई अगर वहां पे जाके आप हेयर ड्रेसिंग करा रहे हैं तो आप फिर बड़ी जगह जा रहे हैं।
हम्म।
पैसे भी उसके उस समय पे अनुपात में काफी थे।
हम्म।
तो एक दिन अचानक मेरे साथ वाली कुर्सी पे एक बड़ा गोरा चिट्टा सा हैंडसम सा आदमी आके बैठ गया और उसके पास जो गैजेट्स थे उस समय जो भी उपलब्ध होते थे, बड़े विदेशी और सब चीज थी।
हम्म। हम्म।
तो मुझे बड़ी हसरत सी हुई।
घड़ियां वड़ियां, मोबाइल तो होते नहीं थे, घड़ियां वगैरह होती थी इलेक्ट्रॉनिक।
हाँ, मैंने कहा भाई कौन है? हाँ, उनके साथ एक चमचा भी था। तो मैंने कहा भाई ये कौन है?
अच्छा।
तो मुझे फिर हेयर ड्रेसर ने बताया कि साहब ये Arun Govil हैं, राम का रोल किया है इन्होंने। नमस्कार हुई, अभिवादन हुआ उनका, उस समय जेंटल व्यवहार था। लेकिन जो आपने सवाल पूछा मेरठ के मतदाताओं का, तो वो अभी पता नहीं क्यों
तो ये ये मुलाकात आपकी जो है रामायण रामायण हो जा आ जाने के बाद हुई थी?
आ जाने के बाद हुई थी, आ जाने के बाद हुई।
लेकिन मुझे आश्चर्य हुआ, आपने राम, आपने Arun Govil को पहचाना नहीं, आप रामायण देखते नहीं थे क्या?
मैं साइड में बैठा था, मैं साइड में बैठा था और उस समय मैं कुवैत से आया था, तो रामायण मैंने वहां पे कैसेट्स में देखी थी और लगातार उसे नहीं देख पाया था।
<laughs> अच्छा। हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ, तो यहाँ पे जब वो साइड में बैठे थे तो साइड फेस दिख रहा है ना आपको, और आप जब ऐसी पर्सनैलिटी दिखती है तो कई बार आप एकदम से नहीं पहचान पाते।
हाँ हाँ हाँ। और बिना मेकअप के वो संभव भी नहीं है, बिना मेकअप में तो अलग दिखते हैं।
राम का परिधान, भाई राम का मेकअप और बिना उसके आप देखोगे तो आपको लगेगा तो कुछ है, याद सा आ रहा है, बैक ऑफ the mind में जाता है, पर एकदम से क्लिक नहीं करता कई बारी।
हाँ।
खैर उस समय व्यवहार अच्छा था, पर जो आपने सवाल किया, एक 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 कठिनाई भारतीय जनता पार्टी की हाँ, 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 हाँ।
नहीं, मैं एक एक और डिटेल चाहूंगा अपने दर्शकों के लिए, आपको रोकूंगा। Arun Govil रामायण में काम करने के बाद मेरठ में क्यों आए थे, जब उनके पिताजी शाहजहांपुर चले गए?
वहां यहाँ पे देखो, एक तो उनके यहाँ पे मित्र हैं, कुछ निजी मित्र उनके हैं, उनका परिवार भी यहाँ है, उनकी सगी बहन का जो विवाह हुआ है वो अगर आप बुढ़ाना गेट से सुभाष बाजार की तरफ चलते हैं तो एक वैद्य राधु प्रसाद जी थे, बड़े फेमस, उनके बेटे से उनका विवाह हुआ, वो भी गीतकार थे, शायद उनका नाम शील, वो उपनाम लिखते थे, शील उपनाम लिखते हैं।
अच्छा अच्छा। हम्म। अच्छा अच्छा। अच्छा।
तो इनकी बहन की शादी यहीं हुई है, तो इसलिए इनका आना जाना,
हम्म। अच्छा, तो जीजा जी जीजा जी और बहन से मिलने भी आते होंगे जी।
हाँ, इनका आना जाना यहाँ मतलब उस समय लगा रहता था, अब शायद बहुत दिनों से ना आए हों।
हम्म।
तो मैं ये कह रहा था कि बावजूद इसके यहाँ पे बड़े बड़े लोगों के घरों में तो वो जा रहे हैं मिलने, मुलाकात करने जा रहे हैं, पर ये भारतीय जनता पार्टी को ये स्ट्रेटजी देखनी पड़ेगी कि वो आम आदमी से बहुत घुल मिल नहीं पा रहे। थोड़ा सा जो सेलिब्रिटी का गैप होता है ना, वो गैप अभी दूर नहीं हो रहा। और वो क्योंकि भाई बॉलीवुड से आए हैं, थोड़ी सी उनमें ही चक है, और उनके डीएनए में पॉलिटिक्स तो है नहीं।
हाँ।
जब आदमी बेसिकली पॉलिटिशियन नहीं होता तो उसे हाथ जोड़ने में भी कठिनाई आती है, फिर हर एक से मिलना जुलना, फिर इतनी मौसम ऐसा बदल चुका है, गर्मी और सुबह से लेकर रात तक दौड़ना भागना, भले ही आप एसी गाड़ी में बैठे हो पर आप एक एक घंटे के लिए बाहर तो निकलना पड़ता है, सब जगह जाना पड़ता है, तो हो सकता है कुछ थकान सी भी महसूस कर रहे हो।
बिल्कुल सही बात।
और उन्होंने ठिकाना भी बहुत अच्छी जगह पे वैसे बनाया।
नहीं, उन्हें उन्हें तो मुझे लगता है कि रोड शो ज्यादा करने चाहिए, पब्लिक के बीच दिखे, मोदी जी के अंदाज में रोड शो ज्यादा करें।
हाँ, बिल्कुल आपने बिल्कुल आपने सही सुझाव दिया। अभी तक वो क्या कर रहे हैं कि भाई या तो मोदी जी की रैली हुई वहां मंच पे दिख गए और जगह गए, स्मृति ईरानी भी उनके फेवर में कल आई हुई थी तो वहां पर भी दिखे, और जो बड़े बड़े लोग हैं जो जिन्हें गणमान्य कह सकते हैं, उनके सबके घरों में वो जा रहे हैं, कोई चाय नाश्ता करा रहा है, थोड़ा बहुत जो आर्थिक सहयोग होता है वो भी सब कर रहे हैं उन्हें, ऐसा नहीं है।
हम्म, अच्छा। हम्म। हम्म।
लेकिन आम आदमी से जो गैप बन रहा है वो रोड शो के बजाय भी अगर ये शहर की गलियों में राम के उसके परिधान में एक बार निकल जाएंगे तो इन पे मुझे लगता है फूलों की वर्षा होने लगेगी। फूलों की बारिश हालांकि नामांकन वाले दिन भी हुई थी, पर
हाँ, वो फिर आपके वाली बात हो जाएगी ना कि वो पहचान आप बिना मेकअप के नहीं पाए, लेकिन <laughs> अगर मेकअप में मिलेंगे तो सबसे बड़ी पहचान बनेगी।
<laughs> परिधान जरूरी है। हाँ, परिधान जरूरी है, वही वाला होना चाहिए, तब जो है वो आरती होगी और औरतें निकल आएंगी थाल ले लेके।
हम्म।
और मुझे ऐसा लगता है तो एकदम से लहर सी बननी शुरू हो जाएगी, क्योंकि अगर आप जातीय समीकरण और वैसे देखें हर्ष भाई, तो बहुत आसान नहीं है भारतीय जनता पार्टी की राह, कुछ चुनौतियां हैं।
<laughs> हाँ। हम्म, अच्छा। हम्म।
हाँ, बहुत आसान नहीं है।
हम्म।
देखिए उधर <clears throat> जैसे यहाँ पे थोड़ा देर लगी टिकट में, तो सामने समाजवादी पार्टी का जो समाज सपा और कांग्रेस का गठबंधन है, दिक्कतें उन्हें भी कम नहीं आई, वो भी बड़े अनिर्णय की स्थिति में रहे। पहले तो वो भानु प्रताप
मैं उस पे आने वाला था कि उन्होंने तीन कैंडिडेट बदल दिए। पहले वो वकील साहब ले आए गाजियाबाद से, फिर सर धन प्रधान को ले आए।
हाँ, हाँ, हाँ। बुलंदशहर के हैं वो भानु प्रताप, ये भानु प्रताप, भानु प्रताप हाँ वही है हर्ष जी जो ईवीएम के लिए भी बहुत शोर मचाते थे, भानु प्रताप एडवोकेट।
हाँ, उन्होंने ईवीएम को लेके काफी आवाज उठाई थी एक समय।
हाँ, और ये मायावती के जो कोर वोटर होता है, जाटा वोट से ही थे, और लेकिन सनातन के लिए ये बहुत कुछ खिलाफ बोलते रहे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसको लेके हुआ, फिर वहां भी हुआ बाहरी हो जाए, फिर नाम आया साहब अतुल प्रधान का, उसने पर्चा भी ले लिया। अतुल प्रधान वैसे तो ठीक है, जोशीला है, सब है, लेकिन आप ये देखो कि सारे टिकट उसे मिलेंगे क्या भाई?
हम्म। हम्म।
मेयर का हार गए, सब हार गए, इधर विधानसभा जीते, तो कुछ लोगों ने उसका भी, हाँ जिला पंचायत में तो उसका विरोध हुआ।
पंचायत का भी तो जिला पंचायत भी रहे शायद वो पहले।
और दूसरी बात ये थी, देखिए अब हम एक एक का गणित लगा लेते हैं थोड़ा थोड़ा सा मोटे तौर पे। अब अतुल प्रधान के साथ गुजर काफी आ जाते हैं, क्योंकि गुजरों में तो बड़ी सीधी सी बात है, वो पार्टी से पहले अपनी बिरादरी को देखते हैं।
लेकिन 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 सर उनका जो विधानसभा क्षेत्र है वो तो मुजफ्फरनगर में पड़ता है, मेरठ में तो आता भी नहीं सरदार।
हाँ बिल्कुल, उसका निवास निवास बिजनौर में पड़ता है, मवाना का रहने वाला है जो ओरिजिनली, अब तो शास्त्री नगर रह रहे, लेकिन वैसे वो मवाना के रहने वाले हैं।
हाँ। अच्छा। हम्म।
और उधर सरधना उधर हो गया, तो उससे कोई मतलब नहीं था, लेकिन वर्किंग यहाँ पे करते हैं। आपको याद होगा विवाद में भी रहते, एक न्यूटिमा हॉस्पिटल का भी विवाद हुआ था अगर याद हो तो, वहां पे ये हुआ साहब के ये चले गए, एक मरीज की डेथ होगी, फिर इन्होंने अनशन किया, सब कुछ किया, बड़ी मुश्किल से वो मामला निपटा था। तो इनकी जो छवि है वो जरा शहर के व्यापारियों और कारोबारियों को डराने वाली भी है थोड़ी सी, वो उनसे डरते भी हैं। <laughs> इनडायरेक्टली ऐसे ही कहा जा सकता है, और क्या कह सकते हैं। अब देखिए जो ये कार्ड खिला yogesh वर्मा की पत्नी का, sunita verma का, इसमें हर्ष जी, इससे भारतीय जनता पार्टी को थोड़ा गंभीर होना पड़ेगा और बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि इसकी yogesh वर्मा जो इनके पति हैं, उसकी अपनी स्ट्रेटजी बनाना, पकड़ रखना, जमीनी नेता होना, हाँ जमीनी नेता होना।
मैनेजमेंट बढ़िया है।
आपको याद होगा दो हज़ार दो अप्रैल 2019 की बात है, जब वो आरक्षण का भ्रम फैल गया था और दलित युवक सड़कों पर आ गए थे, एकदम से अचानक से आंदोलन हुआ था, बहुत तोड़फोड़ हो गई थी।
हाँ। हाँ, शोभापुर वगैरह में हिंसा होगी थी।
यस यस यस, तो ये इसके लिए yogesh वर्मा को जिम्मेदार माना गया था, और yogesh वर्मा उसमें जेल भी गए, बाद में रासुका की भी बात हुई, पिटाई भी हुई इसकी, वो भी पड़े।
हाँ।
तो कुछ जो सघन बस्तियां हैं खासतौर पे जाटवों की, वहां पे इनकी अपनी पकड़ बहुत अच्छी है yogesh वर्मा की। तो अगर बसपा के दलित वोटों में जो ये सेंध लगा सकते हैं, सबसे ज्यादा ये लगा सकता है, कितनी लगाएगा ये मैं नहीं कह रहा, लेकिन अच्छी खासी।
ये दो बार विधायक रहे हैं, दोनों बार बसपा से ही रहे हैं ना?
ये ना एक बार बसपा से विधायक रहे मवाना से, दूसरी बार ये जीते नहीं, हार गए थे। इनकी वाइफ sunita verma मेयर बन गई थी कांता कर्दम के सामने पिछली बार, हाँ मेरठ की, इससे पहले चुनाव में वही मेयर थी, इन्हें जिताया था।
meerut की। अच्छा अच्छा।
अब बात यह है हर्ष जी के एक तरफ तो देखो इन पे दलित का बड़ा चंक आ गया, फिर ये मान के आप चल सकते हैं कि भाई मुस्लिम मतदाता तो एन ब्लॉक मतलब ज्यादा जो होगा, मैं तो ये नहीं कहता हंड्रेड परसेंट, पर ज्यादा इनके पास ही रहेगा।
हम्म। सपा को सपोर्ट करेगा।
और इनके लिए एक अच्छी बात ये हो गई yogesh वर्मा के पक्ष में कि कोई और मुस्लिम प्रत्याशी खड़ा नहीं हुआ, तो तो इसलिए इनकी चुनौती जो है भाजपा को अच्छी चुनौती देने की स्थिति में आ, मुझे लगते हैं।
मुस्लिम कैंडिडेट है नहीं। हम्म।
और एक और प्लस पॉइंट है इनके पास, क्योंकि इस बार कांग्रेस से गठबंधन है, पिछले गठबंधन में 2019 में कांग्रेस साथ नहीं थी, उसका अलग था कैंडिडेट।
तो उसको औसत जो वोट मिलते हैं कांग्रेस को, चाहे वो कैसे ही हो समर्थक, वो उतना वोट उन्हें मिलता ही मिलता है, चाहे वो पचास मिले, चालीस मिले, साठ हजार मिले, तो वो भी yogesh का प्लस होता है।
हाँ। हम्म। पिछली बार कांग्रेस से कौन कैंडिडेट थे यहाँ पे?
और
मेरे
हरेंद्र अग्रवाल, हरेंद्र अग्रवाल, बाबू बनारसी दास गुप्ता के बेटे।
राजेंद्र अग्रवाल, वो पहले मेयर वगैरह भी रहे हैं शायद, मेयर रहे हैं शायद।
नहीं नहीं, बाबू बनारसी दास गुप्ता के बेटे हैं, अखिलेश दास के भाई, जो लखनऊ में एमएलसी और वो रहे थे, जिनका बीबीटी वगैरह कॉलेज है।
अच्छा अच्छा।
हाँ, बुलंदशहर में ये रहते हैं, एमएलसी रहे हैं कई बार ये।
अच्छा अच्छा। हम्म।
हरेंद्र अग्रवाल एमएलसी रहे हैं कांग्रेस के अच्छे दिनों में।
मुझे लगता है कि इसमें एक स्ट्रेटेजी समाजवादी पार्टी की ये भी रही कि जब मायावती ने, बसपा ने देवव्रत त्यागी को कैंडिडेट बना दिया तो बदलने में इन्हें फायदा दिखा टिकट अपना, कि यार कहीं से दलित वोट आ जाएंगे प्लस इसमें मुस्लिम प्लस दलित दलित।
हाँ बिल्कुल, तो वो जो, हाँ बिल्कुल अनिर्णय की स्थिति थी।
जी।
अब देखिए, भारतीय जनता पार्टी की एक तरफ तो ये चीज हो गई हर्ष जी, दूसरी तरफ Devvrat tyagi, नाम पे तो त्यागी है जी, और वो श्रीकांत त्यागी वाला प्रकरण और वो मांगे राम त्यागी का शोर वोर, लोग तो ये कह रहे सारे त्यागी मिल जाएंगे, पर मुझे नहीं पता सारे मिलेंगे नहीं मिलेंगे, पर काफी तो मिलेंगे।
हम्म, हाँ।
बिरादरी का इतना तो आप मानते ही हो, त्यागी को जाएंगे। तो ये माइनस किसके हो रहे हैं वोट?
हम्म,
ये तो माइनस BJP के हो रहे हैं, BJP का नुकसान।
वो BJP के।
तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि जो रहा है वो जरा भारतीय जनता पार्टी की meerut में पथरीली हो गई है। और आपको मालूम ही है, देखो शहर की सीट जो है,
अरुण अरुण जी को जो है वो वनवास वाली जो वो है वो सब फेस करनी पड़ेगा चैलेंजेस।
<laughs> नहीं खैर भारतीय जनता पार्टी में बड़ी मशीनरी है, संसाधन है, ये लोग अपना मैनेज भी कर लेते हैं चीजों को, पर एक नजर में अगर देखा जाए तो राह आसान बिल्कुल नहीं है। शहर की सीट तो भारतीय जनता पार्टी की हाथ से जा ही चुकी है, meerut शहर की सीट। आप देखो आमतौर पे जो लीड मिलती है वो जाके इन्हें कैंट में मिलती है,
हम्म हम्म हम्म
कैंट में जाके लीड मिलती है। किठौर भी ये हारे हुए हैं, है ना।
हम्म
तो दक्षिण जरूर इनके पास है, शहर इनके पास नहीं है। तो ये मतलब अगर आप पूरा चित्र बनाओगे तो बहुत आसान रहा नहीं है। और उस पर भी अगर कैंडिडेट घुल मिल नहीं पाएगा या लोगों को कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा अपनी बातें, तो दिक्कत होगी।
हम्म,
हालांकि मुझे यह है कि संघ भी लगा हुआ होगा और भारतीय जनता पार्टी की चुनाव मशीनरी भी है, जो बूथ तक मतदाता को लाने की ताकत है, है ना, खींच के ले आना, वो तो भारतीय जनता पार्टी के पास ही है, और किसी पे तो इतनी कैडर ना कैडर है ना इतनी ताकत है।
हम्म।
लेकिन अगर हम पेपर का गणित लगाएं, मतलब अर्थमेटिक में तो भारतीय जनता पार्टी दिक्कत में दिखाई दे रही है। अब केमिस्ट्री जाके क्या बनेगी, रसायन कैसे होगा, उसका मैं नहीं कह सकता, पर वर्तमान में देखें तो आसान नहीं है रहा, मुश्किल में फंसे हुई सीट लगती है।
और नहीं, जयंत जयंत चौधरी जो साथ आए हैं आरएलडी का, उसका क्या देहात में खास तौर से meerut के क्या उसका इम्पैक्ट है, क्या असर है?
देखिए हर्ष जी, ऐसा है, ये तो आपको भी हकीकत मालूम है और हमें भी मालूम है कि जयंत जी जब अलग भी थे गठबंधन से तो भी हंड्रेड परसेंट जाट तो उनके साथ था नहीं।
हम्म, हाँ बिल्कुल सही।
है ना, हंड्रेड परसेंट तो था नहीं, तो कुछ तो पहले से था, कुछ उनके आने से जो भी है पच्चीस तीस हजार कैंट का देख लें और कहीं भी जाट देख लें, वो एडिशन जरूर होता है। ये लाभ, ये ये थोड़ा सा ऐसा पहलू है जो इसे आसान करता है भारतीय जनता पार्टी की राह को।
प्लस ही होता है, माइनस कुछ नहीं होता।
हाँ, लेकिन हो ये रहा है हर्ष जी कि अभी तक बहुत कोऑर्डिनेशन, समन्वय नहीं है रालोद में और भारतीय जनता पार्टी के लोगों में, मुझे उसका अभाव दिख रहा है। अब जैसे कल की घटना थी स्मृति ईरानी का जो महिला वाला प्रोग्राम था, तो उसमें एक लोकदल की नेता है, महिला नेता, वो गई थी कुछ महिलाओं को साथ लेके, तो उसका आरोप यह है कि साहब हमें तो ये कह दिया कि भाई अगर भाजपा का पटका पहन के आओ तो आओ, रालोद की पटका पहन के मत आओ। हालांकि इसका खंडन किया भारतीय जनता पार्टी ने, पर ऐसी बातें चल रही हैं कि क्लोज कोऑर्डिनेशन जो चाहिए ना वो नहीं है। बैठकों में अलग अलग दिखाई दे रहे हैं, अब सब जगह जा रहे हैं तो उनके साथ रालोद के लोग नहीं है, तो अभी समन्वय की और जरूरत है। और, और मुझे लगता है कि कुछ जगह तो वोटर अपना मन बना लेता है। अब जैसे हम पहले रिपोर्टिंग करते थे, जाते थे, पता चल जाता था, अब तो पॉकेट्स हैं, वो तय कर लेते हैं।
हाँ,
तो जैसे भाई ये एडिशनल हो गया, उधर से वो माइनस हो गया, तो चुनाव थोड़ा रोचक जरूर हो गया, रोचक जरूर हो गया कि यहाँ से प्लस हो रहा है, वहां से माइनस हो रहा है। पर मेरठ शहर अगर हार भी जाते हैं तो कैंट इतनी लीड दे देता है कि उससे बड़ा लाभ मिलता है। पर किठौर में क्या होगा?
हापुड़ का भी फायदा होता होगा, हापुड़ में भी लीड रहती होगी।
हाँ, दक्षिण हापुड़, हापुड़ में तो डेफिनेटली, पर हापुड़ में भी दलित बाहुल्य भी तो है ना, हापुड़ में दलित वोट भी तो बहुत है ना हर्ष जी, तो वहां भी हापुड़ से भी लीड मिल जाती है, पर वो मैं ये मानता हूँ चलो वहां बराबर रह जाओ, किठौर में और सिटी में हार भी जाए तो दक्षिण और कैंट दोनों जगह से लीड मिल जाएगी, अंत में ऊपर आ जाएंगे। पर हम ये सोचने लगे हैं कि दो लाख की तीन लाख की लीड हो जाएगी, तो वो मुझे जो पहले हुआ करती थी वो जरा मुश्किल लगता है मामला थोड़ा सा। अभी भारतीय जनता पार्टी की रणनीतिकार और क्या करते हैं, अभी शायद योगी जी भी आ रहे हैं, जो ये मामला चल रहा है कि भाई ये एक बिरादरी नाराज चल रही है, और तो शायद उनके कुछ लोगों को बुलाएं। हालांकि प्रधानमंत्री Modi ने खुद ही मंच के बाद संजीव बालियान और संगीत सोम को बुलाया था, और मुझे लगता है कि संगीत सोम को अच्छे शब्दों में समझा भी दिया होगा उन्होंने कि भाई ऐसा ना करें जो पार्टी का जिससे नुकसान हो। लेकिन उसके बाद भी नानौता में पंचायत हुई, फिर अब खेड़ा की पंचायत की बात हो रही है। ये सब चीजें ऐसी हैं जो मैनेज हो जाती हैं, लेकिन एक परसेप्शन सा बनता जाता है कि जब ये भी नाराज है वो भी नाराज है। हालांकि BJP इसे मैनेज कर लेगी, मुझे ये लगता है। पर अगर यहाँ पे अभी देखें तो बहुत ज्यादा जोश ना तो yogeshverma की तरफ से दिखाई देता है। Devvrat tyagi ने कहीं ट्रैक्टर पे चला गया, yogeshverma एक आधे मोहल्ले में चले।
Devvrat tyagi के बारे में थोड़ा सा मैं जानना चाहता हूँ, मुझे बताइए थोड़ा सा अपने दर्शकों के लिए Devvrat tyagi की बैकग्राउंड वगैरह।
भारतीय
ये मैं थोड़ा सा मेरे लिए अनएक्सपेक्टेड सा नाम है।
ये शास्त्री नगर में रहते हैं,
मुजफ्फरनगर के जिला अध्यक्ष तो एक हुआ करते थे BJP के Devvrat tyagi, ये कहाँ से Devvrat tyagi?
कोई कोई बहुत सामाजिक सामाजिक इनका जो एक्टिविटी है, सोशली बहुत एक्टिव कभी नहीं रहे। दवाइयों का अच्छा कारोबार है थोक का। इनके परिवार में से कुछ कोई पुलिस अधिकारी भी हैं जहां तक मेरी जानकारी।
ये तो ये तो meerut के तो है नहीं, बुलंदशहर के हैं।
पर अब तो बसे हुए तो यही है ना बहुत समय से, तो बहुत समय से यही रह रहे हैं, बहुत समय से कारोबार यही है।
अच्छा।
और मुझे लगता है कि इन्होंने एक चैनल की भी, चैनल के लिए वहाँ जगह दी थी एक हमारे साथी को ऑफिस बनाने के लिए अपनी जगह पे, तो एक यूट्यूब चैनल भी उन्होंने बनाया था।
हम्म।
तो कुछ रुचि इनकी वैसे जागी थी और सोशली एक्टिव होने की, और तब से इनके मन में इच्छा, एम्बिशन थी कि भाई जाएंगे, तो अब ये इनकी इच्छा सामने आई है। पैसों से संपन्न बताए जाते हैं, अच्छे बताए जाते हैं, मृदुभाषी भी हैं, पर जैसा आपको मालूम ही है कि बहुजन समाज पार्टी पे अब कितना वोटर रह गया है, उसकी वोट शेयर तो बहुत कम हो चुका है, तो बहुत ज़्यादा कोई करिश्मा कर पाए ऐसा मुझे लगता नहीं।
हम्म। तो चलिए सर, आपने तो नटशेल में सारी चीजें बता दी, कुछ क्वेश्चंस मेरे बचे हुए थे वो आपने ऑलरेडी आंसर कर दिए। तो अब भविष्य में जुड़ेंगे तो किसी और मुद्दे को लेकर जुड़ेंगे और चुनाव का कोशिश करेंगे कि चुनाव से पहले एक बार और मेरठ पर चूंकि बड़ी वीआईपी सीट बन गई है, इसमें कोई शक नहीं Arun Govil की उपस्थिति की वजह से, और इस पे बहुत सारी खबरें बनने वाली हैं, नेशनल मीडिया भी वहां खूब आने वाला है क्योंकि दूसरे चरण में मतदान है। तो कोशिश करेंगे कि पहले चरण का मतदान निपटने के बाद एक बार फिर आपसे कनेक्ट होंगे इस बारे में।
हाँ, हाँ, बिल्कुल।
तो धन्यवाद आपका।
बहुत अच्छा लगा हर्ष जी, बहुत बढ़िया लगा। आपके दर्शकों को एक बार पुनः नमस्कार, आपका धन्यवाद। और जब भी आप चाहेंगे मैं कोशिश करूंगा तुरंत जुड़ जाऊं, जो भी जानकारी शेयर कर पाऊंगा उसे करूंगा।
जी जी, धन्यवाद, धन्यवाद।
धन्यवाद।